तो गाइस कार्तिक आरण के फिल्म सहजादा सिनेमा घरों में 17 फरवरी संदोजार तेस को रिलीज की गई थी जिसे रिलीज की हुए 17 दिन पूरे हो चुके हैं और आज अठारवा दिन चल लहा है वहीं आज के इस वीडियो में जानेंगे फिल्म के 17 और 18 दिन का टोटल वल्डवाइट बॉक्स ओफिस कलेक्शन और इंडियन बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में और गाइस साथ ही जानेंगे कि अभी तक ये फिल्म 50 क्रोड के अकड़े को पार कर पाई है या नहीं लेकिन उससे पहले ये दियाब मेरे चैनल पे नए होत अपली चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना तो गाइज रोहिद धवन के डारेक्शन में बनी फिल्म सहजादा जिसे 85 करोल के बजट में बनाया गया है जिसमें कार्तिक आरेन और करत सेनन के अलावा परेस रावल मनीशा कोईराला राजपाल यादो जैसे बेस्ट टेक्टर देखने को मिले हैं गाई जी ये सुपरिस्टार अल्लू अर्जुन की फिल्म अल्लू अर्जुन की स्टाइल को कॉपी करते हुए दिखे हैं गाई जी ये फिल्म रीमेक होने के कारण बॉक्स आफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई आपको बता दूए ये फिल्म अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स आफिस पर मातर 6 करोड की कमाई की थी वहीं इस फिल्म ने अपने दूसरे विकेंड में इंडियन बॉक्स ओफिस पर 3 करोड 19 लाग की कमाई की और गाईज इस फिल्म ने अपने पंदरवे दिन इंडियन बॉक्स ओफिस पर 19 लाग की कमाई की तो वहीं 16 दिन 36 लाग की कमाई की गाई जीत बात करें की आज ये फिल्म कितने करोड की कमाई कर रही हैные तो आज ये फिल्म अपने yuan18 दिन इंटेन बॉक्स ऑफिस पर मातर 20 लाग की कमाई करने वाली है गाईज जहां इस फिल्म का बजट 85 करोड रुपे है वहीं ये फिल्म अभी तक मात 41 करोड की कमाई कर पाई है जिससे गाईज ये फिल्म फ्लॉप साबित हो चुकी है वैसे गाईज क्या आप इस फिल्म को देख चुके हो कॉमेंट सक्सर में जरूर बताना जानकारी पसंद आई हो अपली चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई